ओम विघ्नेश्वराय वरदाय सुरप्रियाय लंबोदराय सकलाय जगद्धिताय नागाननाय श्रुतियाज्ञविभूषिताय गौरीसुताय गणनाथ नमो नमस्ते। विघ्नेश्वराय नमः नमः शिवाय। आप सभी दर्शकों का मैं आचार्य अनिल शर्मा आपके YouTube चैनल पर विशेष अभिनंदन करता हूं, आपका स्वागत करता हूं। और दशहरे के दिन सुबह करें बस ये एक काम, ये एक उपाय जो समस्त दुखों से आपको मुक्ति दिलाएगा। दशहरा आश्विन मास की शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को मनाया जाता है। इस दिन कुछ टोटके और उपाय करने से जीवन से जो दुख होते हैं वो सारे दुख दूर हो ही जाते हैं, साथ में धन का भी लाभ मिलता है। यहाँ जाने हम वह कौन से उपाय बताने जा रहे हैं आपको, और आप ध्यान से देखें और इस वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि मैं इसमें आपको अनेकों उपाय बताने जा रहा हूं जो आपको समस्त संकटों से मुक्त करके आपको धन से परिपूर्ण कर देंगे, आपके जीवन में धन लाभ भर देंगे। तो दशहरे के दिन करें ये पांच उपाय, जीवन के हर दुख हो जाएंगे आपसे दूर। और पहला उपाय मैं आपको बताता हूं, दशहरे के दिन दोपहर को घर के ईशान कोण में चंदन, कुमकुम और पुष्प से अष्ट दल कमल को बनाएं और बनाने के बाद में देवी जया व विजया का स्मरण करके उनका पूजन करें। इसके बाद में शमी वृक्ष की पूजा करके, या शमी वृक्ष आपको नहीं भी मिलता है, उसकी टहनी मिल जाए, उसके पत्ते मिल जाएं, तो उनको भी शमी पत, शमी का वृक्ष मान करके अगर आप पूजा करते हैं तो पूजा के शमी के पेड़ के टहनी के पास में भी अगर पूजा करते हैं तो थोड़ी मिट्टी लेकर के वहाँ से अपने घर में रखें। माना जाता है, शास्त्रों के अनुसार भी मैं बताता हूँ, ऐसा करने से रुके हुए जो हमारे कार्य हैं और वो कार्य पूरे होते हैं और हमारे घर में गरीबी नहीं आती है। दूसरा उपाय मैं आपको बताता हूँ, यदि आप कानूनी दांव पेच से परेशान हैं, आपके ऊपर मुकदमे चले हुए हैं, आपको मुकदमों में लोगों ने फंसाया हुआ है, तो दशहरे के दिन शमी के पेड़ की पूजा करें और शाम को उसके नीचे दीपक जलाएं, और ऐसा करने से आपके जो मुकदमे ऊपर आपके चलाए हुए हैं उन मुकदमों में आपको निश्चित रूप से विजय मिलेगी और आपको धन की भी प्राप्ति होगी। तीसरा उपाय मैं बताता हूं, भगवान श्री राम के परम भक्त संकट मोचन श्री हनुमान जी भी को कहा जाता है। और यदि आप उनके सामने किसी प्रकार का, आपके सामने यदि किसी प्रकार का संकट है, आप किसी संकट में घिरे हुए हैं, किसी परेशानी में घिरे हुए हैं, तो संकट के समय आप दशहरे के दिन सुबह गुड़ और चने और उनको लेकर के उनके शाम के शाम के समय लड्डुओं का भोग हनुमान जी को लगाएं और उनसे प्रार्थना करें कि आप हमारी रक्षा करें, तो निश्चित रूप से हनुमान जी आपकी रक्षा करेंगे। मैं चौथा उपाय आपको बता रहा हूं, किसी भी क्षेत्र में विजय पाने के लिए दशहरे के दिन देवी का पूजन करें और उन्हें दस फल चढ़ा करके, दस में विशेष रूप से फल मैं बताता हूं, आप अनार और सेब इन दोनों को अगर दस फलों में लेते हैं तो और उन फलों को चढ़ाने के बाद में गरीबों को बांटते हैं तो निश्चित रूप से माँ भगवती देवी उन फलों को चढ़ाने के प्रभाव से और उनके पुण्य से आपको हर प्रकार की जो परेशानियां हैं उन परेशानियों से दो आपको मुक्ति मिलेगी। और चढ़ाते वक्त जो फल आप चढ़ाएंगे उस समय ओम विजयायै नमः, मैं दोबारा आपको ये मंत्र बताता हूँ, ओम विजयायै नमः, इस मंत्र का जप करते रहें और यह उपाय आप दशहरे के दिन दोपहर के समय करें और ऐसा करने से आपके जीवन में जो परेशानी आई हुई है वो परेशानियां समाप्त होंगी। पांचवा उपाय मैं आपको बता रहा हूं, किसी को भी अपने विरोध कार्यों के लिए यदि यमलोक का भय सता रहा होता है, देखिए हमसे जाने में अनजाने में, देखे में अनदेखे में कई ऐसे कार्य हो जाते हैं जिनको हमको पता नहीं चलता है, पता चलता भी है तो उस समय हम काफ़ी आगे निकल चुके होते हैं, तब हमको पता चलता है। तो उसका भय अर्थात यमलोक का भय, यम के दंड का भय हमको सताता रहता है। तो दशहरे के दिन माँ काली का ध्यान करते हुए उनसे क्षमा मांगें और काला तिल माता के चरणों में चढ़ाएं। और शास्त्रों में कहा गया है कि ऐसा करने से हर साल करें तो बहुत अच्छी बात है, अगर हर साल भी नहीं कर पाएँ तो छः महीने में एक बार करने से यमलोक की जो यातनाएं होती हैं उन यातनाओं से मुक्ति मिलती है। पर जो यमराज जी महाराज हैं वो प्रसन्न होते हैं और उन यातनाओं में कमी करते हैं। अगर हम इसके साथ-साथ गरीबों में कुछ कपड़े बांटते हैं और कुछ उनको धन या अन्न से उनकी सहायता करते हैं तो पक्का है, निश्चित है कि यमराज भी महाराज हमारे ऊपर या आपके ऊपर तरस खाएंगे और तरस खा करके प्रसन्न होंगे। प्रसन्न होकर के वो हमारी जो ये कह सकते हैं कि जो परेशानियां जो हमने अपने लिए बोली हैं वो उन परेशानियों को समाप्त कर देंगे और हमको यम यातनाओं को भोगना नहीं पड़ेगा।